नमस्कार दोस्तों, Mytubeforyou में आपका बहुत बहुत स्वागत है। Mytubeforyou के आध्यात्मिक उपाय सीरीज में आज हम आपसे vishwakarma puja के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि 17 सितंबर को है। दोस्तों, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं vishwakarma puja की। और vishwakarma जी के बारे में हम आपको बताएंगे, उनके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम vishwakarma जी के जन्म पर चर्चा कर लें। एक कथा के अनुसार यह मान्यता है कि सृष्टि के प्रारंभ में सर्वप्रथम नारायण अर्थात विष्णु भगवान प्रकट हुए। उनके नाभि कमल से चतुर्मुख ब्रह्मा दृष्टिगोचर हो रहे थे। ब्रह्मा के पुत्र धर्म तथा धर्म के पुत्र वास्तुदेव हुए। कहा जाता है धर्म की वस्तु नामक स्त्री से उत्पन्न वास्तु सातवें पुत्र थे, जो शिल्प शास्त्र में अधिक प्रवर्तक थे। उन्हीं वास्तुदेव की अंगिरसी नामक पत्नी से vishwakarma उत्पन्न हुए थे। अपने पिता के भांति ही vishwakarma भी आगे चलकर वास्तुकला के अद्वितीय आचार्य बने। hindu धर्म में vishwakarma को निर्माण एवं सृजन का देवता माना जाता है। मान्यता है कि सोने की लंका का निर्माण उन्होंने ही किया था। इनकी रिद्धि सिद्धि और संज्ञा नाम की तीन पुत्रियां थीं, जिनमें से रिद्धि सिद्धि का विवाह गणेश जी से हुआ था तथा संज्ञा का विवाह महर्षि कश्यप और देवी अदिति के पुत्र भगवान सूर्य से हुआ था। यमराज, यमुना, कालिंदी और अश्विनी कुमार इनकी संतानें हैं, मतलब ये संध्या की संतानें हैं। vishwakarma जी को hindu संस्कृति में यंत्रों का देवता माना जाता है। vishwakarma ने मानव को सुख सुविधाएं प्रदान करने के लिए अनेक यंत्रों व शक्ति संपन्न भौतिक साधनों का निर्माण किया। इनके द्वारा मानव समाज भौतिक चरमोत्कर्ष को प्राप्त करता रहा है। प्राचीन शास्त्रों में वह मानव की विद्या, नव विद्या, यंत्र निर्माण विद्या आदि का भगवान vishwakarma ने उपदेश दिया है। भगवान vishwakarma को निर्माण का देवता माना जाता है। मान्यता है कि उन्होंने देवताओं के लिए अनेक भव्य महलों, आलीशान भवनों, हथियार और सिंहासनों का निर्माण किया। मान्यता है कि एक बार असुरों से परेशान देवताओं की गुहार पर vishwakarma ने महर्षि दधीचि की हड्डियों से देवताओं के राजा इंद्र के लिए वज्र बनाया। यह वज्र इतना प्रभावशाली था कि असुरों का सर्वनाश हो गया। यही वजह है कि सभी देवताओं में भगवान vishwakarma का विशेष स्थान है। vishwakarma ने एक से बढ़कर एक भवन बनाए। मान्यता है कि उन्होंने रावण की लंका, कृष्ण की नगरी द्वारिका, पांडवों के लिए इंद्रप्रस्थ नगरी और हस्तिनापुर का निर्माण किया।
माना जाता है कि उन्होंने उड़ीसा स्थित जगन्नाथ मंदिर के लिए भगवान जगन्नाथ सहित बलभद्र और सुभद्रा की मूर्ति का निर्माण अपने हाथों से किया था। इसके अलावा उन्होंने कई हथियार बनाए, जिनमें भगवान शिव का त्रिशूल, भगवान विष्णु का सुदर्शन चक्र तथा यमराज का काल दंड भी शामिल है। यही नहीं, उन्होंने दानवीर कर्ण के कुंडल और पुष्पक विमान भी बनाए। रावण के अंत के बाद राम, लक्ष्मण, सीता और अन्य साथी इसी पुष्पक विमान पर अयोध्या लौटे थे। दोस्तों, यह तो था vishwakarma जी के बारे में चर्चा। अब उनके कई रूप हैं जिनके बारे में अब हम आपसे चर्चा करने जा रहे हैं। भगवान vishwakarma के अनेक रूप बताए जाते हैं। उन्हें कहीं पर दो बाहु, कहीं पर चार, कहीं दस बाहुओं तथा एक मुख, कहीं पर चार मुख व पंच मुखों से भी दिखाया जाता है। उनके पांच पुत्र मनु, मय, त्वष्टा, शिल्पी और दैवज्ञ हैं। यह भी मान्यता है कि ये पांचों वास्तुशिल्प की अलग-अलग विधाओं में पारंगत थे और उन्होंने कई वस्तुओं का आविष्कार भी वैदिक काल में किया। इस प्रसंग में मनु को लोहे से तो मय को लकड़ी, त्वष्टा को कांसे एवं तांबे, शिल्प ईंट और दैवज्ञ को सोना चांदी से जोड़ा जाता है। अब हम आगे बात कर लेते हैं कि vishwakarma जी का सबसे पुराना मंदिर कहाँ है। तो दोस्तों, ऐसा बताया जाता है असम में गुवाहाटी में स्थित Viswkarmamandir को दुनिया का सबसे पुराने मंदिरों में से एक माना जाता है। ऋग्वेद के अनुसार भगवान vishwakarma को ब्रह्मांड के मूल रचनाकारों में से एक माना जाता है। सूत्रों ने बताया कि 1965 में कामाख्या मंदिर के तल पर Viswkarmamandir की स्थापना की गई थी। Viswkarmamandir की स्थापना भाभाकांत शर्मा ने की थी, जो कामाख्या मंदिर के पुजारी थे। दोस्तों, यहाँ पे बहुत ही हर्षोल्लास के साथ Vishwakarma puja मनाया जाता है। राज्य भर से भक्त hindu देवताओं की पूजा करने और आशीर्वाद लेने के लिए मंदिर में उमड़ पड़ते हैं। कहा जाता है कि जब सूर्य कन्या राशि में संक्रांति करते हैं, उस दिन अस्तित्व में आए थे, इसलिए इस दिन Vishwakarma puja के रूप में मनाया जाता है। तो दोस्तों, 17 september को सूर्य कन्या राशि में प्रवेश कर रहे हैं और इस दिन इसलिए vishwakarma puja मनाया जा रहा है। उम्मीद है आपको जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी। दोस्तों, यदि जानकारी आपको अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। हमें आज्ञा दे। जय vishwakarma जी की।